Hello guys, welcome to Unique Study. Today we are going to solve exercise 1A of chapter 1 that is number system का question number 16. Write the smallest number of different digits formed by using the digit 3, 1, 0, 5 and 7. यहाँ हम लोगों को एक नंबर बनाना है बस ये सारे डिजिट्स का यूज़ करके। सो, आइए देखते हैं। सबसे पहले ये नंबर को हम लोग लिख लेते हैं। क्या है? थ्री है, वन है, ज़ीरो है, फाइव है एंड सेवन है। ये सारे डिजिट्स को ऐड करके या फिर यूज़ करके हम लोगों को एक डिजिट बनाना है। तो इसको हम लोगों को सबसे पहले असेंडिंग में हम लोग कन्वर्ट करेंगे because यहाँ पे स्मॉलेस्ट बोला गया है। स्मॉलेस्ट का मतलब ये होता है असेंडिंग से डिसेंडिंग जाना। तो अगर सबसे पहले हम लोग यूज़ करते हैं, मान के चलिए एग्जाम्पल ज़ीरो का, उसके बाद वन का, then three का और फाइव का और सेवन का, ये तो हो गया असेंडिंग के हिसाब से, लेकिन ज़ीरो यहाँ सबसे पहले है तो ये आंसर रॉन्ग हो जाएगा। क्यों? क्योंकि अगर हम लोग इसके बाद वाला यूज़ करते हैं वन, उसके बाद ज़ीरो, then three, then five और then seven, zero starting में है इसलिए इसका कोई वैल्यू ही नहीं होता है, इसलिए वन थ्री फाइव सेवन यहाँ होगा। और अगर हम लोग ये वाला चीज़ करेंगे तो वन ज़ीरो थ्री फाइव सेवन होगा, जो कि आंसर सही आएगा, क्योंकि आप देख सकते हैं ज़ीरो का स्टार्टिंग में यूज़ करना कोई वैल्यूएबल चीज़ नहीं होता। अगर आप बोलिएगा कि ज़ीरो को बाद में यूज़ करना, वो भी हम लोग देख लेते हैं। पहले one three five seven and then zero, तो ये आप देख सकते हैं कि ये वाला डिजिट ज़्यादा छोटा है ये वाले डिजिट से, तो इसलिए ये भी रॉन्ग हो जाएगा because question में है स्मॉलेस्ट नंबर, तो इसलिए हमारा ये आंसर सही होगा। इसको हम लोग स्टेटमेंट में फॉर्म लिख लेते हैं, सोल्यूशन स्टेटमेंट के साथ, the smallest number by using the digits, क्या है डिजिट्स हमारा, three one zero five and seven will be one zero three five and seven. Answer. So the next question number 17 is write the largest number of different digits formed by using the digit 2, 4, 0, 3, 6 and 9. इसके प्रीवियस वाले में ना हम लोग ने असेंडिंग से डिसेंडिंग किया था because वो स्मॉलेस्ट था, बट यहाँ पे क्वेश्चन बोल रहा है लार्जेस्ट करना है, इसलिए हम लोग इसको पहले डिसेंडिंग से असेंडिंग करेंगे। सो, हम लोग पहले इसको लिख लेते हैं, क्या है 2 4 0, 3, 6 and 9. इसको हम लोग डिसेंडिंग जब चेंज करेंगे तो आएगा सबसे पहले 9, क्योंकि 9 सबसे बड़ा है ये सब में, उसके बाद है 6, उसके बाद है 4, उसके बाद है 3, उसके बाद है 2 एंड उसके बाद है 0। ये हमारा ऑर्डर हो गया। अब इसको हम लोग स्टेटमेंट के फॉर्म में लिखेंगे। Solution, the largest number by using the digits. Digits क्या है हम लोगों का? 2, 4, 0, 3, 6 and 9 will be सबसे पहले 9, उसके बाद 6, उसके बाद 4, उसके बाद 3, उसके बाद 2 एंड उसके बाद 0 answer. So the next question number 18 is rewrite each of the following numerals with proper commas using the international place value chart and also write the number names of each in the international system. We have to not fear by seeing this lengthy question. ये क्वेश्चन भले इतना लेंदी है बट ये बहुत ही आसान है। अभी तक हम लोग ने इसके पहले इंडियन प्लेस वैल्यू चार्ट पढ़ा था और अभी है international place value chart. So आइए देखते हैं कि इंटरनेशनल प्लेस वैल्यू चार्ट क्या होता है। पहले हम लोग थोड़ा एग्जाम्पल से समझ जाते हैं। जैसे हम लोग ने इंडियन में पढ़ा था ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh and then crore. उसी तरीके से इंटरनेशनल में होता है ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, then hundred thousand and then millions. अभी हम लोग यहाँ तक करते हैं तो क्या डिफरेंस हुआ? यहाँ तक तो सारे सेम थे 1000 तक, उसके बाद 10,000, उसके बाद 100,000 यहाँ हो जाता है और इंडियन में होता है लाख। सो लाख के जगह इंटरनेशनल में 100,000 होता है। यहाँ तीन तीन चलता है थाउजेंड्स का, उसके बाद मिलियन है, फिर 10 मिलियन, फिर 100 मिलियन, ऐसे यहाँ तीन तीन का चलता है गैप। और यहाँ पे दो दो का चलता है। जैसे यहाँ करोड़ का 10 करोड़ कर लेंगे तो यहाँ 2 हो जाएगा और लाख का 2, 1000 का 2, इस तरीके से। तो यही है डिफरेंस। सो, इसका फर्स्ट क्वेश्चन है 735821। पहले इसको हम लोगों को कॉमा में लगा देना है। सबसे पहले इसको लिख लेते हैं यहाँ 735821।
कॉमा इसमें हम लोग इंटरनेशनल वाले में तीन तीन का गैप करके देंगे, जैसे यहाँ तीन के बाद और उसके बाद तीन के बाद, तो यहाँ है ही नहीं, इसलिए हम लोग इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। तो आइए पहले हम लोग टेबल फॉर्म कर लेते हैं। Ones, tens, hundred, thousand, ten thousand and hundred thousand. यहाँ इतना ही बनाने का ज़रूरत है। इसको यहाँ हम लोग पुट करेंगे। सो हंड्रेड थाउजेंड हो जाएगा सेवन एंड टेन थाउजेंड हो जाएगा थ्री, थाउजेंड हो जाएगा फाइव, एट हो जाएगा इसका हंड्रेड और टेंस हो जाएगा टू और वंस हो जाएगा वन। इसको अब हम लोग स्टेटमेंट में करेंगे। इसको स्टेटमेंट में ऐसे लिखना है, seven hundred thirty five thousand, because वो थाउजेंड के नीचे आ रहा था। उसके बाद है एट हंड्रेड एंड ट्वेंटी वन। ये हो जाएगा हम लोगों का आंसर। इसका सेकंड क्वेश्चन है six zero five seven eight nine and four. इसको हम लोग पहले कॉमा के हिसाब से लिख देते हैं, six zero five seven eight nine and four. जैसा अभी मैंने बताया इंटरनेशनल में कॉमा का थ्री थ्री का गैप चलेगा। सो यहाँ थ्री के बाद कॉमा देना है, उसके बाद यहाँ थ्री के बाद कॉमा देना है। इसको अब हम लोग टेबल में लिख लेते हैं। Ones, tens, hundred, thousand, ten thousand and then hundred thousand और फिर मिलियंस। ये सीक्वेंस हम लोगों को याद रखना है इंटरनेशनल के लिए। सो, आइए पुट करते हैं। फोर हो जाएगा वंस के नीचे, नाइन के नीचे टेंस का और हंड्रेड का एट, थाउजेंड का सेवन और टेन थाउजेंड का फाइव, then hundred thousand का ज़ीरो पुट कर देंगे और यहाँ सिक्स मिलियंस का हो जाएगा। आइए अब हम लोग इसको स्टेटमेंट में लिखेंगे। Six million fifty seven thousand eight hundred and ninety four.
ये हम लोग का आंसर। इसका थर्ड क्वेश्चन है 5 6 9 4 3 8 2 एंड 1। आइए इसको करते हैं। सबसे पहले इसको लिख लेते हैं 5 6 9 4 3 8 2 एंड 1। कॉमा हम लोग ऐसे लगाएंगे, 3 के बाद, उसके बाद 3 के बाद, यहाँ गैपिंग, ठीक है। इसको हम लोग टेबल में करेंगे अब। Ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, then hundred thousand, millions and then 10 millions. इसको अब आराम से इसमें पुट कर देना है। वंस का 1 हो जाएगा, टेंस का 2, हंड्रेड का 8, थाउजेंड का 3, टेन थाउजेंड का 4, हंड्रेड थाउजेंड का 9। और यहाँ 10 मिलियन तक हम लोगों को जाना है, इसलिए मिलियन का 6 और 10 मिलियन का 5। अब इसको हम लोग स्टेटमेंट में लिख लेंगे। इसको हम लोग स्टेटमेंट में लिखेंगे 56, क्योंकि हम लोग 56 इसको रीड करते हैं। 56 मिलियंस, because table में मिलियन के नीचे ये आया था। टेबल बनाने से यही इजी हो जाता है। 56 मिलियंस, उसके बाद है हम लोग का 943, 943 थाउजेंड्स, because thousand के नीचे आया था टेबल में। उसके बाद 821, 21, ये हम लोग का answer. So the next question is 3 7 5 0 2 0 9 and 3। इसको हम लोग पहले यहाँ लिख लेते हैं इधर साइड, 3 7 5 0 2 0 9 एंड 3। इसको हम लोग पहले कॉमा में लगा देते हैं 3 के बाद, और यहाँ पर भी 3 के बाद। अब टेबल बनाते हैं। Ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, hundred thousand, millions, then 10 millions, या मिलियंस तक जाना है। उसके बाद वंस का हो जाएगा यहाँ पे 3, ऐसे हम लोग पुट करते जाएंगे। इसका 900 का 0, 1000 का 2, 10,000 का अगेन 0, मिलियंस मतलब सॉरी 100,000 का 5, मिलियंस का 7 और 10 मिलियंस का 3। यहाँ हम लोगों को 37 है तो 37 ये मिलियंस में आएगा। फिर 502 है, ये तीनों 1000 है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। तो इसको हम लोग रीड करेंगे 502,000 और फिर ये 100 टेंस और 0 का हम लोग उसी तरीके से रीड करेंगे जैसे इंडियन में करते थे 93। आइए हम लोग इसको अब स्टेटमेंट में लिख लेते हैं।
37 millions, because millions का है ये, 37 millions, 502, 2000 because 1000 का है ये part, and 93 answer. So the next question is 8935006 and 4. आइए इसको हम लोग पहले लिख लेते हैं। 8935006 and 4. कॉमा उसी हिसाब से लगाएंगे, 3 के बाद एंड then 3 के बाद। अब table ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, hundred thousand, millions and 10 millions. इसको हम लोग पुट करेंगे। वंस का हो जाएगा 4, टेंस का हो जाएगा 6, 100 का हो जाएगा 0, 1000 का हो जाएगा अगेन 0, 10,000 का हो जाएगा 5, 100,000 का हो जाएगा 3, मिलियंस का हो जाएगा 9 और 10 मिलियंस का हो जाएगा 8। इसको हम लोग ऐसे रीड करेंगे 89 मिलियंस, क्योंकि ये दोनों मिलियंस का है। और फिर 350, जैसे हम लोग रीड करते हैं 350 को रीड करना है और फिर 1000 लगा देना है क्योंकि यहाँ 1000 का हम लोग कर रहे हैं। और फिर 64। आइए अब हम लोग इसको स्टेटमेंट में करते हैं। 89 millions 350 thousand and 64 answer. So इस क्वेश्चन का लास्ट क्वेश्चन है 9070300 एंड 6। आइए इसको पहले हम लोग लिख लेते हैं। 9070300 एंड 6। कॉमा ऐसे लगाएंगे 3 के बाद एंड then again 3 के बाद। टेबल बना लेंगे। Ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, hundred thousand, millions and 10 millions. उसी तरीके से पुट करते हुए वंस का 6, टेंस का यहाँ पे है 0, सो 0, 100 का भी अगेन 0 एंड 1000 का 3 है, 10,000 का फिर से 0 है, 7 हो गया 100,000 और फिर मिलियंस का 0 और 9 का 10 मिलियन। इसको हम लोग ऐसे रीड करेंगे, 9 0 है सो 90 मिलियंस हो जाएगा और फिर ये 703 ऐसे रीड करते हैं, 703 और यहाँ 1000 का ये आ रहा है सो 703,000 हो जाएगा और लास्ट का 6 लिख देंगे। स्टेटमेंट में हम लोग इसको लिखते हैं अब 90 मिलियंस 703 703,000 एंड 6 का 6 लिख देंगे लास्ट में। ये हमारा आंसर। सो Exercise 1A का लास्ट क्वेश्चन नंबर 19 है, write each of the following in figures in the international place value chart. इसके पहले हम लोगों ने वर्ड को स्टेटमेंट में किया था, इसमें स्टेटमेंट दिया हुआ है, इसको हम लोग वर्ड में कन्वर्ट करना है, मतलब फिगर्स में कन्वर्ट करना है। आइए करते हैं सोल्यूशन। सबसे पहले हम लोग इसका टेबल बना लेंगे उसी तरीके से, इजी रहेगा। Ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, hundred thousand, क्योंकि क्वेश्चन है इंटरनेशनल के बारे में, राइट। उसके बाद मिलियंस एंड then 10 millions. तो क्वेश्चन में क्या है, 30 मिलियन, तो यहाँ मिलियन का इतना ही हम लोगों का कॉलम है, तो इसमें हम लोग को 30 लिख देना है, 3 एंड 0। उसके बाद 105,000 है, तो 1000 का यही 3 कॉलम है, ये ध्यान देना है। सो क्या है, 105। सो 105 कैसे लिखते हैं हम लोग, 1 0 एंड 5। उसके बाद 100 के बारे में यहाँ कुछ भी नहीं दिया है और लास्ट में है 63। सो 100 का हम लोगों का 0 हो जाएगा और लास्ट का 63 हो जाएगा। इसको हम लोग बस ऐसे ही लिखना है, बट कॉमा लगाते हुए लिख देते हैं, 3 0 1 0 5 0 6 एंड 3। 3 के बाद कॉमा और फिर 3 के बाद कॉमा, ये हमारा आंसर हो जाएगा। So the next question number 2 is 52,205,006. इसको आइए हम लोग पहले टेबल में कर लेते हैं। Ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, hundred thousand, millions and then ten millions. तो क्या है हम लोगों का 52 मिलियन है, मिलियन इतना ही में है, सो यहाँ पे हो जाएगा 5 एंड 2, और फिर क्या है 205,000, तो 1000 ये तीन में है तो हो जाएगा 205, ऐसे हम लोग लिखेंगे 205 को 205, और फिर 100 में कुछ नहीं है, लास्ट में बस 6 है और टेंस में भी कुछ नहीं है, सो यहाँ भी 0 हो जाएगा और यहाँ भी 0 हो जाएगा, वंस का हो जाएगा बस 6। इसको हम लोग आइए कॉमा के साथ लिखते हैं, 5 2 2 0 5 0 0 एंड 6। तीन के बाद कॉमा देना है, उसके बाद तीन के बाद कॉमा है, ये हमारा आंसर हो जाएगा। सो, इस 19 क्वेश्चन का लास्ट क्वेश्चन 3 है 505,005। चलिए इसको हम लोग टेबल में बना देते हैं। Ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, hundred thousand and million. हम लोग यहाँ बस मिलियन तक ही जाएंगे, 10 मिलियन का कुछ है ही नहीं बात, इसीलिए। सो मिलियन है 5 मिलियन, तो यहाँ हो जाएगा 5, और फिर है 5000, तो हम लोग 5000 को इस तरीके से लिखेंगे, यहाँ पे 0 0 एंड देन 5, बिकॉज यहाँ कुछ भी पुट करेंगे तो वो हम लोग गलत फिर स्टेटमेंट हो जाएगा। और सिर्फ 5 है तो यहाँ 100 में कुछ नहीं है इसलिए 0, फिर टेंस में भी कुछ नहीं है इसलिए 0, सिर्फ 5, वंस का हो जाएगा 5। तो इसको हम लोग ऐसे लिखेंगे 5 0 0 5 0 0 एंड 5, 3 के बाद कॉमा एंड देन अगेन 3 के बाद कॉमा, ये हमारा आंसर हो जाएगा।
सो, इसी के साथ हम लोगों का Exercise 1A कंप्लीट हुआ। अगर आप लोगों को इसका सोल्यूशन चाहिए तो पीडीएफ के फॉर्म में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। Hope you enjoyed this video. If you like this video do not forget to like, share and subscribe. Thanks for watching.